नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ class12th के फाइन आर्ट PAINTING सब्जेक्ट वाले स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 10 भारतीय कला में आधुनिक प्रवर्तियाँ। तो दोस्तों, इससे पहले के चैप्टर में हमने पढ़ी है परंपरावादी कला, परंपरावादी चित्र, प्राचीन चित्र, प्राचीन कला। अब हम पढ़ेंगे आधुनिक कला, आधुनिक चित्र, आधुनिक प्रवृत्तियों के साथ चित्र, जानेंगे आधुनिक प्रवृत्तियों को। तो दोस्तों, आधुनिक क्या है और कब से इसकी शुरुआत हुई? तो दोस्तों, बंगाल शैली में जो चित्र बने उसको हम कह देते हैं कि भाई आधुनिक दौर कला के क्षेत्र में शुरू हो गया था बंगाल शैली में। लेकिन इसके साथ ही साथ बंगाल शैली के आर्टिस्ट ने बंगाल शैली में काम किया करीब 20 से 30 साल, और उसके बाद ही फिर उनको जो बंगाल शैली थी वो परंपरावादी लगने लगी, पुरातन लगने लगी। अब उनको चाहिए कि उनकी कला में बदलाव हो, उनकी कला आधुनिक हो। क्यों? क्योंकि उस समय पाश्चात्य कला में यानी कि विदेशों में होने वाली कला में प्रयोग हो रहे थे। किस तरह के प्रयोग हो रहे थे? जैसे कि यथार्थवाद हो गया, प्रभाववाद हो गया, अभिव्यंजनावाद हो गया, जिसको बहुत ज़्यादा डिस्क्राइब करने की दोस्तों यहाँ पर ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि इस पर बेस कोई भी प्रश्न आपके 12th क्लास में नहीं पूछा जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा एडवांस लेवल है कला के लिए। तो दोस्तों, इस तरह की कुछ प्रवृत्तियाँ पाश्चात्य कला में चल रही थी, तो हमारे यहाँ जो कलाकार थे उनको भी लगा कि अब हमें हमारी कला में भी कुछ बदलाव करने की आवश्यकता है, और वही चीज़ कहलाई आधुनिक प्रवृत्तियाँ। और इसके अंदर किस-किस को शामिल किया जा सकता है? रेखा चित्र भी इसके अंदर आए, चित्रकला भी। अब रेखा चित्र और चित्रकला में क्या, यानी कि ड्राइंग और PAINTING में क्या डिफरेंस होता है? रेखा चित्र जो होते हैं उनको हम एक तरह से स्केच बोलते हैं, इसके अंदर हमें कलर करने की ज़रूरत नहीं होती है। चित्रकला में क्या होता है? चित्रकला में हम, अ, चित्र का स्केच भी करते हैं, यानी कि उसका रेखा चित्र भी करते हैं और साथ ही साथ उसके अंदर कलर्स भी फिल करते हैं। इसके अलावा आधुनिक प्रवृत्तियों में और क्या आ गया? फोटोग्राफी आ गई और आधुनिक शिल्पकला। शिल्पकला से मतलब यहाँ पर मूर्ति कला से है, ठीक है। और इन सभी में इन्होंने किस चीज़ को शामिल किया? पश्चिमी अर्थात यूरोपीय शैली, अ, में जो, अ, किए जा रहे थे, बदलाव किए जा रहे थे, उसको इन्होंने अपनी कला में महत्व दिया और प्राचीन परंपरा पर आधारित भारतीय शैली को छोड़ दिया। और इसी चीज़ को हम यहाँ पर पढ़ेंगे। 19वीं शताब्दी के अंत में राजा रवि वर्मा और अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रयास से नव क्रांति आई थी चित्रकला के क्षेत्र में। अवनींद्रनाथ टैगोर ने क्या किया था? अवनींद्रनाथ टैगोर ने बंगाल शैली की स्थापना करी थी और जो कि हमारी चित्रकला अपनी, आ, मतलब गरिमा को एक तरह से खो चुकी थी ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद, क्योंकि इससे पहले तो हमने बहुत अच्छा अच्छा काम किया था, जनता में किया था, बाघ में, एलोरा में किया था। इसके अतिरिक्त हमने लघु चित्र शैलियाँ जैसे कि राजस्थानी थी, पहाड़ी थी, यहाँ पे हमारी कला बहुत अच्छे आयाम पर थी उन दिनों। लेकिन इसके बाद जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई, कंपनी शैली आई, तो उस वक्त हमारी जो कला है वो अपना इम्पोर्टेंस को एक तरह से खो चुकी थी, जिसके बहुत सारे रीज़न थे उस वक्त। हाँ, लेकिन उस गरिमा को वापस से भारतीय कला को दिलाया किसने? अवनींद्रनाथ टैगोर ने। किसके माध्यम से? बंगाल शैली की स्थापना करके। और राजा रवि वर्मा ने किस तरह से 19वीं शताब्दी में हमारी कला को अपनी पहचान दिलाई? उन्होंने क्या किया कि यथार्थवादी कला से प्रेरित होकर पश्चिमी कला के छाया में प्रकाश का प्रयोग अपनी कला के अंतर्गत करके भारतीय पौराणिक विषयों को भारत के जनमानस तक उन दिनों पहुंचाने का काम राजा रवि वर्मा ने किया था। तो ये सारा का सारी चीज़ें की किन्होंने? अवनींद्रनाथ टैगोर ने और राजा रवि वर्मा ने बिल्कुल स्टार्टिंग में, यानी कि 19वीं शताब्दी में। और लगभग 30 साल तक ये आधुनिक चित्रकला शैली चली और उसके बाद ही जो कलाकार आए उन्होंने इस कला को कहा कि भाई ये पुरातन हो गई और परंपरावादी हो गई। बंगाल शैली के भी बहुत से कलाकार खुद को बंगाल से अलग करके अपनी कला को नई विशेषता देने के लिए, विश्व स्तरीय गुणों तक अपनी कला को पहुंचाने के लिए प्रयास करने लगे। और इसी बीच में गगनेंद्रनाथ टैगोर भी प्रभावित हुए किससे? छाया व प्रकाश चित्रण से। और उन्होंने अपनी कला में महत्व दिया किसको? क्यूबिज्म को। यहाँ पर मैं क्यूबिज्म आप लोगों को बहुत थोड़ा सा समझाऊंगी कि क्यूबिज्म क्या है। तो इसको हम हिंदी में बोल देते हैं घनवाद। और घनवाद होता है कि अपनी कला में ज्यामितीय आकारों को इस स्पेस देना, जगह देना, चित्र में अधिकतर ज्यामितीय आकारों का प्रयोग करना छाया व प्रकाश के साथ, ये कहलाता है क्यूबिज्म। और गगनेंद्रनाथ टैगोर ने अपनी कला में इसको महत्वपूर्ण स्थान दिया। इसी तरह से रविंद्रनाथ टैगोर, जिन्होंने उम्र के साठवें दशक में, जब वो साठ साल के थे, तब उन्होंने अपनी चित्रकला प्रारंभ की। और उन्होंने अपनी चित्रकला में किसको ध्यान दिया? अभिव्यंजनावाद को, एक्सप्रेशनिज्म को। अभिव्यंजना क्या है? मन के भावों की व्यक्ति। और उन्होंने चित्र बनाना किस प्रकार से आरंभ किया? ये जो अपना लिखते रहते थे, तो लिखते लिखते इनसे कुछ गलती हो जाती थी, तो वो शब्द को काटने के बजाय वहाँ पर कुछ आकृति बना दिया करते थे। और इस तरह से रविंद्रनाथ टैगोर ने चित्र बनाने की शुरुआत की और उन्होंने चित्रों में महत्व दिया अभिव्यंजना को। इसी तरह से यामिनी राय भी अपनी कला में कुछ लोक कला से प्रभावित चित्रों को लेकर के आए। उन्होंने भी अपनी चित्रकला में बदलाव किए। किस लिए किए? आधुनिक प्रवृत्ति को जन्म देने के लिए, अपनी कला को आधुनिक बनाने के लिए। नंदलाल बोस ने भी ग्रामीण परिवेश में प्रचलित मौलिक चित्रों को बनाया और अपनी कला को महत्वपूर्ण स्थान दिया। तो अब जो थे उस समय भारत में जो काम किए जा रहे थे उन सबको, क्योंकि उन्होंने अपनी कला में स्थान दे दिया था किसको? अभिव्यंजना को, यथार्थवाद को, तेल रंगों का प्रयोग राजा रवि वर्मा ने कर लिया था, क्यूबिज्म का प्रयोग गगनेंद्रनाथ ने कर लिया था, छाया व प्रकाश का प्रयोग चित्रकार अपने कलाकृतियों में करने लगे थे, तो उनकी कला को आधुनिक माना जाने लगा था। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि बीसवीं शताब्दी की जो कला है उसको आधुनिक कला कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब आधुनिक प्रवृत्तियां क्या है? आधुनिक कला तो समझ गए कि बीसवीं शताब्दी में जिन कलाकारों ने काम किया, अपनी कला में बदलाव किए, कल्पनात्मकता को अधिक महत्व दिया, कल्पनाशीलता को महत्व दिया और पुरातन कला को छोड़ दिया, तो वो चीज़ तो हो गई आधुनिक कला। आधुनिक प्रवृत्तियां क्या हो गई? तो आधुनिक प्रवृत्तियां क्या हो गई? अभिव्यंजनावाद का प्रयोग, छाया प्रकाश का प्रयोग, तेल रंग का प्रयोग, क्यूबिज्म का प्रयोग, इस तरह की जो चीज़ें हो गई वो हो गई आधुनिक प्रवृत्तियां, जो हमारे यहाँ के कलाकार कहाँ से प्रेरित थे? पश्चिमी सभ्यता से, पश्चिमी कला से। अब इसी बीच में एक काम और हुआ। क्या होता है कि जब किन्हीं दो या चार या दस लोगों के विचार आपस में मिलने लगते हैं तो वो दोस्त हो जाते हैं। दोस्त हो जाते हैं तो हम उसको एक ग्रुप कहने लगते हैं। तो इसी तरह से कुछ कलाकार जिनके विचार आपस में एक दूसरे से मिलते थे उनकी कलाकृतियों के माध्यम से, तो उन्होंने अपने आप को कुछ ग्रुपों में बांट लिया। और इस तरह से कुछ ग्रुप के नाम अगर मैं बताऊं तो पैक ग्रुप हो गया मुंबई में, कलकत्ता ग्रुप हो गया, इसके अतिरिक्त शिल्पी चक्र हो गया और मद्रास चोल मंडल हो गया, ठीक है, ग्रुप 1890 हो गया। तो इसी तरह से बहुत से ग्रुप कलाकारों ने बनाए और वहाँ पर वो अपनी कला बनाने लगे, दिखाने लगे और विश्व स्तरीय पहचान उसको दिलाने लगे। इसी बीच में आपके सिलेबस में भी एक ग्रुप है जिसको आपने पढ़ना है और वो है कम्युनिस्ट विचारधारा पर आधारित प्रगतिशील कलाकार समूह ग्रुप। तो दोस्तों इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हुई थी और जिन कलाकारों ने की थी वो थे फ्रांसिस न्यूटन सुजा और मकबूल फिदा हुसैन। ठीक है, इसके अलावा के एच आरा भी इसके संस्थापक तीन सदस्यों में से एक थे। फिर धीरे धीरे इस संस्था में छह सदस्य हुए और फिर आठ हुए। अब इस समूह की क्या विशेषता थी? तो इस समूह के कलाकारों ने क्या किया, बंगाल कला शैली को पूरे हद से नकार दिया और इन्होंने स्वागत किया इंटरनेशनल मॉडर्न आर्ट का।
जो इसके कलाकार थे वो प्रभाववाद से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और इन्हीं संस, इसी संगठन के यानी कि इसी ग्रुप के एक सदस्य हैं फ्रांसिस न्यूटन सुजा। इन्होंने अपनी नई कृतियों के माध्यम से विश्व स्तरीय ऊंचाइयों को छुआ। इनकी रचनाओं में हमको यूरोपियन शैली के क्यूबिज्म की, सुरियलिज्म की और प्रिमिटिविज्म की जो है पहचान या चित्र में इस चीज़ का प्रभाव देखने के लिए मिलता है। एम एफ हुसैन जो कि पैक ग्रुप के ही सदस्य थे, उनकी रचना में भी विश्व स्तरीय चित्रकला देखने के लिए हमको मिलती है और वो भी बहुत ज़्यादा फेमस हुए, प्रसिद्धि की सीढ़ियाँ चढ़ते गए, लेकिन बाद में उन्होंने भारतीय सिनेमा जगत से अपने आप को बांध लिया और वो भारतीय सिनेमा से जुड़े चित्र बनाने लगे। इसी संगठन के एक और आर्टिस्ट थे जो बाद में इस संगठन से जुड़े थे, जिनका नाम के जी सुब्रमण्यम है। उन्होंने प्रचलित लोक कलाओं व परंपराओं को उस समय की नवीन कला तकनीकों से जोड़ा और पुर-, पुरातन कला और पुरातन विषय और नवीन कला से एक बेहतरीन संयोजन करके नई कला शैली का विकास किया, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हुई। तो दोस्तों, इस तरह से इस ग्रुप के कलाकारों ने अपनी कला को बढ़ाया और विश्व स्तरीय पहचान दिलाई और लास्ट में आकर 1956 में इस संगठन को समाप्त कर दिया गया। अब दोस्तों, इन संगठन को समाप्त करने के क्या कारण थे? संगठन को समाप्त करने के ये कारण थे कि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में ये बना तो 1956 यानी कि 9 साल के बाद अब इन कलाकारों के विचार आपस में मिलने बंद हो गए, क्योंकि हर रोज़ नए बदलाव होते रहते हैं। हर रोज़ जो पुराना दिन का फैशन होता है वो ख़त्म हो गया होता है और नया फैशन हमारे सामने आ जाता है। इसी तरह से उस दौर में कला के क्षेत्र में भी बदलाव बहुत जल्दी जल्दी हो रहे थे। तो इन कलाकारों ने भी फिर अपनी कला को दूसरे आयामों तक पहुंचाने के लिए इस ग्रुप को छोड़ दिया और अपनी कला को आगे बढ़ाया। अब हम जानेंगे कि जिस समय भारत स्वतंत्र हुआ था उस समय कई कला विद्यालय ऐसे थे जो आधुनिक तकनीकों और विचारों से कला क्षेत्र को नए आधार प्रदान कर रहे थे और उनमें से आ, कुछ जो आधुनिक कलाकार निकल के आ रहे थे वो थे मनीषी डे, मुकुल डे, राम कुमार, तैयब मेहता, अकबर पदमसी, प्रकाश करमरकर, नारायण रामचंद्रन व बिजोन चौधरी। इसके अतिरिक्त और भी बहुत सारे आर्टिस्ट थे, लेकिन आप इनमें से किन्हीं दो तीन के नाम याद रख सकते हैं, ठीक है।
अब अपनी कला, ये सभी आर्टिस्ट उस वक्त आधुनिक कला में क्या कर रहे थे? अपनी कला और शैलीगत विशेषताओं से भारतीय कला जगत को प्रभावित कर रहे थे और उनको विश्व स्तरीय पहचान दिला रहे थे। दोस्तों, अब यहाँ पर आपके सिलेबस में दो चित्र हैं, पहला है सती और दूसरा है स्वर्णपुरी द्वारिका। तो यहाँ पर सती चित्र का मैं आपको थोड़ा सा विवेचन करूंगी। तो ये जो सती चित्र है, जैसा कि इस चित्र को देखकर ही आपको लग रहा होगा कि ये वॉश पद्धति में बना हुआ है और वॉश पद्धति है पहचान किसकी? बंगाल कला शैली की। तो दोस्तों, अगर आपको वॉश पद्धति के चित्र अभी पहचान में नहीं आते हैं तो आप मेरी बंगाल शैली पर बनी वीडियो जरूर देखें, उससे आपको वॉश पद्धति में चित्र कैसे बनाए जाते हैं उसके बारे में पता चल जाएगा। तो वॉश पद्धति जो कि बंगाल कला शैली की पहचान थी, तो जरूरी है कि किसी बंगाल शैली के आर्टिस्ट ने बनाई होगी। तो ये चित्र बनाया है नंदलाल बोस ने और कब बनाया? 1943 ईस्वी में बनाया। कागज पर इन्होंने वॉश और टेम्परा तकनीक के माध्यम से यहाँ पर इस चित्र को बनाया है। ये एक पौराणिक घटना को यहाँ पर नंदलाल बोस ने अपने इस चित्र में दिखाने का प्रयास किया है, जिसके अंदर इस स्त्री को सती के रूप में उन्होंने चित्रित किया है और सती जो कि आग का अपने अंदर आ, अपने को खुद को आग को सौंपने के लिए जाते हुए दिखाई गई है। तो जो नारंगी रंग से वहाँ पे दिखाने का प्रयास किया है, नारंगी और लाल रंग से, तो वो आग को दिखाने का प्रयास किया है जहाँ पर सती अपने जीवन को समाप्त करते हुए दिख रही है। तो दोस्तों, इसी तरह से हमारा जो दूसरा चित्र है वो है स्वर्णपुरी द्वारिका। तो दोस्तों, इस चित्र को अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस चित्र में हमें बहुत सारी आ, मतलब घनवादी आकृतियाँ या मतलब ज्यामितीय आकृतियाँ, त्रिभुज, आयत, वर्ग और छाया व प्रकाश, मतलब लाइट एंड डार्क इस चित्र में हमें देखने मिलेगा। तो जहाँ तक है, जिस तरह से मैं बोल रही हूँ, आप पहचान गए होंगे कि ये चित्र किसने बनाया है। भारतीय कलाकार जिन्होंने अपनी कला में घनवाद को अपनाया वो थे गगनेंद्रनाथ टैगोर। और गगनेंद्रनाथ टैगोर ने ये चित्र बनाया था 1925 में। ये चित्र कागज पर बना है और जल रंग से बना है। चित्र को अगर ध्यान से देखेंगे तो पीछे कुछ नीले, काले व सफ़ेद पहाड़ों के साथ आसमान को चित्रकार ने चित्रित किया है। और द्वारिका चित्र को यानी कि बहुत सारी इमारतों को, मंदिरों को, भवनों को यहाँ पर चित्रकार ने ज्यामितीय आकार में छाया व प्रकाश से दिखाया है। बहुत ज़्यादा लाइट एंड डार्क का प्रयोग यहाँ पे कलाकार ने किया है।
ध्यान से अगर हम इस चित्र को देखते हैं तो हमें एक बूढ़ा व्यक्ति इस चित्र में देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों ये थे एक चित्र जो कि बंगाल शैली का था और दूसरा चित्र जो कि आधुनिक कला का था। एक चित्र जो पुरातन परंपरावादी कला से प्रेरित था और दूसरा चित्र जो कि आधुनिक कला का आधुनिक प्रवृत्तियों से युक्त चित्र है। तो दोस्तों ये अंतर है पुरातन कला में और आधुनिक कला में, आधुनिक कला प्रवृत्तियों में और परंपरावादी कला में। ये था दोस्तों आपका पूरा चैप्टर जो कि मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और बहुत अच्छे से आपको ये वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे कि इस चैप्टर का solution आप देख सकें, जिसे कि मैं बहुत जल्दी चैनल पर अपलोड करने वाली हूँ।